लोकसभा में आज कानून मंत्री किरण रिजिजू चुनाव सुधार संबंधित विधेयक 2021 पेश करेंगे। बिल के जरिए जनप्रतिनिधि कानून 1950 और जनप्रतिनिधि कानून उन्नीस सौ इक्यावन में बदलाव किया जाएगा। इसे चुनाव सुधारों की दिशा में एक अहम कदम माना जा रहा है। पिछले हफ्ते बुधवार को केंद्रीय कैबिनेट ने इस बदलावों को मंजूरी दी थी। आपको बता दें कि सबसे बड़ा बदलाव वोटर पहचान कार्ड को लेकर किया जा रहा है। आज पेश होने वाले बिल के मसौदे में कहा गया है कि मतदाता सूची में दोहराव और फर्जी मतदान रोकने के लिए मतदाता कार्ड को आधार कार्ड से जोड़ा जाएगा। इतना ही नहीं, मतदाता सूची को भी आधार से जोड़ने का प्रस्ताव है। सूत्रों के मुताबिक फिलहाल इसे ऐच्छिक या वैकल्पिक बनाया जा रहा है। मतलब ये कि लोगों को अपने वोटर कार्ड को आधार कार्ड से जोड़ने या ना जोड़ने का विकल्प दिया जाएगा। लखीमपुर हिंसा मामले में मुख्य आरोपी आशीष मिश्रा की जमानत याचिका पर आज कोर्ट सुनवाई करेगा। आपको बता दें कि शुक्रवार को कोर्ट ने आशीष मिश्रा की दूसरी जमानत याचिका को खारिज कर दिया था, जिसके बाद शनिवार को आशीष मिश्रा की ओर से जिला जज की अदालत में दोबारा जमानत अर्जी दाखिल की गई थी, जिस पर आज कोर्ट सुनवाई करेगा। दरअसल मामले की जांच कर रही एसआईटी ने बीते दिनों आशीष मिश्रा समेत मामले में शामिल तेरह आरोपियों पर गैर इरादतन हत्या की धाराओं में हटाकर सोची समझी साजिश के तहत हत्या की धाराओं से को कोर्ट के आदेश पर जोड़ा था। जांच अधिकारी की अर्जी पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने आशीष मिश्रा समेत तेरह आरोपियों की रिमांड नई धाराओं के तहत बनाई थी।